आगस्टा वेस्टलेंड डील को लेकर कॉंग्रेस और बीजेपी आमने सामने हैं आगस्टा डील को लेकर बीजेपी अध्यक्ष अमिद शा ने कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी पर तीका हमला बोला है शा ने सोनिया से चार सवाल पूछे हैं शाह ने सोनिया से पूछा है कि किसने कंपनी को टिंडर भरने की इजासत दी भारत में हलिकॉप्टर का फील्ड ट्रायल क्यों नहीं हुआ टिंडर को रोकने में देरी क्यों हुई गरबड़ी सामने आने के बाद ही टिंडर क्यों कैंसल नहीं किया गया अब साथी शाह ने पूछा है कि पैसे वापसी पर जूट क्यों का आ गया जील के लिए दिया गया पूरा पैसा अब तक क्यों वापस नहीं आया ये सवाल पूछें अमित शाह ने कि अंगरे सद्यक्षा को कुछ सवाल पूछना चाहता हूं एक कि तो जब टेंडर निकला तब टेंडर के चैप्टर नंबर दो में पैरेग्राफ दो में एक प्रावधान था कि टेंडर ओरिजिनल एक्क्यूप्मेंट मैनुफेक्चर ही भर सकते हैं उसके बाद ही बाद भी आपने ओगस्टा वेस्ट्लेंड इंटरनेशनल लिमिटेड को टेंडर भरने की इजाजत दी टेक्निकली कॉलिफाई किया किसके इसारे पर ये परमीशन उनको दी गई किसके इसारे पर उनको टेक्निकली कॉलिफाईड पाया गया